व्यवस्ता विवरन अध्याय नव हे इस्रायल, सुन, आज तू यर्दन पार इसलिए जाने वाला है, कि ऐसी जातियों को जो तुछ से बड़ी और सामर्थी है, और ऐसे बड़े नगरों को जिनकी शहर पनाह, आकाश से बाते करती है, अपने अधिकार में ले ले. उनमें बड़े बड़े और लंबे लंबे लोग अर्थात अनाकवशी रहते हैं, जिनका हाल तु जानता है, और उनके विशे में तुने यह सुना है, कि अनाकवशीों के सामने कौंट हर सकता है, इसलिए आज तू यह जान ले, कि जो तेरे आगे भस्म करने वाली आग की ना और वह उनका सत्यानाश करेगा, और वह उनको तेरे सामने दबा देगा, और तू यहा के वचन के अनुसार उनको उस तेश से निकाल कर शिग्र ही नश्ट कर डालेगा, जब तेरा परमिश्वर यहा उन्हें तेरे सामने से निकाल चुके, तब यह न सोचना कि यहा तेरे धर्म के कारण तुझे इस देश का अधिकारी होने को ले आया है। किन्तु उन जातियों की दुष्टता ही के कारण यहोवा उनको तेरे सामने से निकालता है। उनकी दुष्टता है। और यह भी कि जो अचन उसने इबराहिम, इसहाक और याकुब तेरे पुरुजों को शपत खा कर दिया था, उनको वह पुरा करना चाहता है। इसलिए यह जानले कि तेरा परमेश्वर यहोवा जो तुझे वह अच्छा देश देता है, कि तू उसका अधिकारी हो, उसे वह तेरे धर्म के कारण नहीं दे रहा है, क्योंकि तू तो एक हटीली जाती है। इस बात का स्मरन रख और कभी भी न भूलना कि जंगल में तूने किस कि स्रीती से अपने परमेश्वर यहोवा को क्रोधित किया, और जिस दिन से तू मिस्र देश से निकला है, जब तक तूम इस थान पर न पहुँचे, तब तक तूम यहोवा से बलवा ही बलवा करते आय हो, फिर होरेप के पास भी तुमने यहोवा को क्रोधित किया, और वह क्रोधित होकर तुम्हें नश्ट करना चाहता था, जब मैं उस वाचा के पत्थर की पटियाओं को जो यहोवा ने तुमसे बांधी थी, लेने के लिए परवत के उपर चड़ गया, तब चालिस दिन औ और चालिस रात परवत ही के उपर रहा, और मैंने ना रोटी तुखाए ना पानी पिया, और यहोवा ने मुझे अपने ही हाथ की लिखी हुई पत्थरों की दो पटियों को सौब दिया, और वे ही वचन जिन्हें यहोवा ने परवत के उपर आग के मध्य में से सभा के दि तुमसे कहे थे, वे सब उस पर लिख दिये, और चालिस दिन और चालिस रात के बीद जाने पर, यहोवा ने पत्थर की वे दो वाचा की पटिया मुझे दे दी, और यहोवा ने मुझे से कहा, उठ, यहां से जटपट निचे जा, क्योंकि तेरी प्रजा के लोग, जिनको तू मिस्र से निकाल कर ले आया है, वे बिगड गए है। जिस मारगर पर चलने के आग्या मैंने उन्हें दी थी, उसको उन्होंने जटपट छोड़ दिया है। अर्थात उन्होंने तुरंत अपने लिए एक मुर्ति ढाकर बना लिये है। फिर यहवा ने मुझसे यहवी कहा कि मैंने उन लोगों को देख लिया, वे हटीली जाती के लोग है। इसलिए अब तुम मुझे मत रोक ताकि मैं उन्हें नष्ट कर दालू और धर्ती के उपर से उनका नाम वा चिन्ध तक मिटा डालू। और मैं उससे बढ़कर एक बड़ी और सामर्थी जाती तुझी से उत्पन करूगा। तब मैं उल्टे पैर परवत से नीचे उत्रा और परवत अगनी से दहक रहा था। और मेरे दोनों हाथों में वाचा की दोनों पटिया थी। और मैंने देखा कि तुमने अपने से जिस पर चलने की आ गया यहवा ने तुमको दी थी उसको तुमने तज दिया। तब मैंने उन दोनों पटियों को अपने दोनों हाथों से लेकर फेट दिया और तुम्हारी आखों के सामने उनको तोड़ दाला। तब तुम्हारे उस महापाप के कारण जिसे करने से मुह के बल गिर पड़ा और पहले की नाई अर्थात चालिस दिन और चालिस रात तक न तो रोटी खाई और न पानी पिया। मैं तो यहवा के उस कोप और जलजलाहट से डर रहा था क्योंकि वह तुमसे अप्रसन होकर तुम्हें सत्यानाश करने को था। परंतु यहवा ने उस बार भी मेरी सुन ली और यहवा हारुन से इतना कोपित हुआ कि उसे भी सत्यानाश करना चाहा। परंतु उसी समय मैंने हारुन के लिए भी प्रार्थना की और मैंने वह बच्टा जिसे बना कर तुम पापी हो गए थे लेकर आग में डाल कर फूख दिया और फिर उसे पीस पीस कर ऐसा चूर चूर कर डाला कि वह धूल की नाए जिर्न हो गया। और उसकी उस राख को उस नदी में फिक दिया जो परवच से निकल कर नीचे बहती थी। फिर तबेरा और मच्सा और किब्रोत हत्तावा में ही तुमने यहवा को रुडिस दिलाई थी। फिर जब यहवा ने तुमको कादेश बरने से यह कह कर भेजा कि जाकर उस देश के जिससे मैंने तुम्हें दिया है अधिकारी हो जाओ तब भी तुमने अपने परमिश्वर यहवा की आग्या के विरुद्ध बलवा किया और न तो उसका विश्वास किया और न उसकी बात ही मानी जिस दिन से मैं तुम्हें जानता हूँ उस दिन से तुम यहवा से बलवा ही करते आए हो मैं यहवा के सामने 40 दिन और 40 रात मुह के बल पड़ा रहा क्योंकि यहवा ने कह दिया था कि वह तुमको सत्यनाश करेगा और मैंने यहवा से यह प्राष्णा की कि हे निजभाग जिसको तूने अपने महान प्रता से छुडा लिया है और जिनको तूने अपने बल्वंत हाथ से मिस्र से निकाल लाया है उन्हें नश्र न कर अपने दास इबराहिम, इसहाक और याकुप को स्मरन कर और इन लोगों की कठोरता और दुष्टता और पाप पर दु आया है वहां के लोग कहने लगे कि यहवा उन्हें उस देश में से जिसके देने का वच्चन उनको दिया था नहीं पहुचा सका और उनसे बैर भी रखता था इसी कारण उसने उन्हें जंगल में निकाल कर मार डाला है ये लोग तेरी प्रजा और निजभाग है जिनको झाल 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 झाल